हेलो गाइस, मैं जितेंद्र शर्मा Adda247 पे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे हो। गाइस, मॉर्निंग के बैच में भी हमारी क्लासेस हुई थी और अब मैं फिर से आपके सामने मिल रहा हूं chsl के टेस्ट सीरीज को लेकर के। प्यारे दोस्तों, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जो cgl की तैयारी कर रहा हो, cgl की तैयारी कर रहा हो, एक मिनट गाइस, हेलो सर, मैं लाइव यूट्यूब पे हूँ, बताएं। और cgl, अगर आप cgl की तैयारी कर रहे हैं गाइस, तो cgl का बैच, हमारा cgl का बैच जो है प्यारे दोस्तों, ये cgl का बैच, cgl का बैच गाइस हमारा जो स्टार्ट होने जा रहा है ये 1 अप्रैल से क्रैश कोर्स स्टार्ट होने जा रहा है गाइस। नोट कर लीजिए, 1 अप्रैल से क्रैश कोर्स, ठीक है, नोट कर लीजिए गाइस, क्रैश कोर्स शुरू होने जा रहा है प्यारे दोस्तों। और इसकी फीस है गाइस बहुत ही कम है, सत्रह सौ चौबीस रुपये, नहीं नहीं अठारह सौ उनतालीस रुपये देकर आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके लिए कोड आपको पता ही है, वाई टू फोर टू आपको यूज करना है। वाई टू फोर टू कोड लगाकर गाइस आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। तो देर बिल्कुल ना करें, जल्द से जल्द बैच ज्वाइन करें और हमारे साथ गाइस cgl की तैयारी में जुड़ जाएं। चलिए गाइस, पहला क्वेश्चन ये रहा, जवाब दीजिए, क्या उत्तर होगा आपका? चावल की खेती के प्रथम साक्ष्य कहां से मिले हैं? जवाब दें, क्या उत्तर है आपका? फॉर गाइस गंगा घाटी, जमुना, बेलन घाटी, हिमालय घाटी, क्या उत्तर है आपका? फटाफट गाइस एक एक बच्चा जवाब देगा, क्या उत्तर होगा आपके अकॉर्डिंग। प्रयास सबको करना है, कोशिश सबको करना है, जवाब सबको देना है, भटकना नहीं है, जवाब सबको देना है गाइस। फटाफट जवाब दीजिए। चावल की खेती के प्रथम साक्ष्य पूछे जा रहे हैं आपसे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, जबरदस्त क्वेश्चन है, जवाब दें। चलिए गाइस, बिल्कुल गंगा घाटी, जमुना घाटी, बेलन घाटी एंड हिमालय। बिल्कुल guys, C is the right answer, C is the right answer. Belan Ghati guys, आ बेलन घाटी गाइस, ये रमन नहीं है, बेलन है, बेलन वैली, ठीक है। बेलन घाटी से हमें चावल की खेती के साक्ष्य मिले हैं। और बेलन घाटी कहाँ पे? तो मिर्जापुर में है। मिर्जापुर कहाँ है? तो मिर्जापुर गाइस यूपी में है। अंडरस्टैंड। किस नदी के किनारे स्थित है? तो टोंस नदी के किनारे स्थित है बेलन घाटी। टोंस घाट नदी, टोंस नदी के किनारे गाइस बेलन घाटी अवस्थित है। यहीं समय सबसे पहले चावल की खेती के साक्ष्य मिले हैं। दिल्ली के पहले सुल्तान का नाम बताइए जिसने दक्षिण भारत की विजय प्राप्त की थी। दिल्ली के पहले सुल्तान का नाम बताइए जिसने दक्षिण भारत की विजय प्राप्त की थी। The first sultan of Delhi who attempt the conquest of South India was Qutubuddin Aibak, Nasiruddin Khusro Shah, Alauddin Khilji and Jalaluddin Khilji. जवाब दें, प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें, क्या उत्तर है आपका? सबसे पहले दिल्ली का वह कौन सा सुल्तान था जिसने दक्षिण भारत की विजय प्राप्त किया था? बताएं क्या उत्तर है गाइस, फटाफट जवाब जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है आपका? भाई प्रयास सबको करना है, अटेम्प्ट सबको लेना है। साउथ इंडिया में साम्राज्य का विस्तार करने वाला पहला दिल्ली सल्तनत का सुल्तान कौन था? बताएं। बिल्कुल guys, Alauddin Khilji is the right answer, Alauddin Khilji is the right answer.
इसने देवगिरी के शासक, देवगिरी के शासक गाइस, देवगिरी के शासक रामचंद्र देव को, देवगिरी के शासक रामचंद्र देव को पराजित किया था। रामचंद्र देव को पराजित करके गाइस यहाँ पे साउथ इंडिया में अपने वर्चस्व को स्थापित किया था। किसने? एज ए अलाउद्दीन खिलजी ने। I hope you understand. Roy Jain का सी और दीप्ति देव ने अलाउद्दीन खिलजी, पायल चौधरी का सी और मिस्टर सोएब का आंसर सी और टिंकू का आंसर खिलजी, बिल्कुल सही। सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से अग्निवेदिका प्राप्त हुई है? अग्निवेदिका कह रहा है from which sites of Indus Valley civilization Agnivedika have been obtained. चार ऑप्शन है मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगा और लोथल। लोथल दो बार हो गया है गाइस, कोई बात नहीं, जवाब दीजिए क्या उत्तर होगा आपका। यानी कि from which sites of the Indus Valley civilization Agnivedika have been obtained. Agnivedika कह रहा है, जल्दी बताएंगे गाइस। फायर एल्टर के साक्ष्य पूछ रहा है आपसे, फायर एल्टर के साक्ष्य कहां से मिले हैं बताएं फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों। साथ साथ में ये जवाब दें कि, कि जुता हुआ खेत का साक्ष्य कहां से मिला है। जुता हुआ खेत, जुता हुआ खेत के साक्ष्य कहां से मिले, ये भी जवाब दें। जुता हुआ खेत के साक्ष्य, प्रयास करेंगे इसका उत्तर होगा आपका, अटेम्प्ट लें। साथ साथ जवाब दें गोदीवाड़ा के साक्ष्य कहां से मिले हैं, गोदीवाड़ा के साक्ष्य कहां से मिले हैं, ये भी जवाब दें, यानी डॉकयार्ड। प्रयास सबको करना है, कोशिश सबको करना है गाइस, बताएं। चलिए गाइस इसका आंसर जो होगा यहाँ पे सी is the right answer. सात हवन कुंड के साक्ष्य मिले हैं, यहाँ से कालीबंगा से सात, सात हवन कुंड के साक्ष्य मिले हैं। नोट करिए, सात हवन कुंड के साक्ष्य कालीबंगा से मिला है और इसी कालीबंगा से जुता हुआ खेत का साक्ष्य मिला है। नोट करिए, जुता हुआ खेत का साक्ष्य भी कालीबंगा से प्राप्त हुआ है। और याद रखना गोदीवाड़ा के साक्ष्य लोथल से प्राप्त हुआ है। गोदीवाड़ा के साक्ष्य कहां से? तो लोथल से साक्ष्य मिला है, बिल्कुल सही गाइस। अगला क्वेश्चन, वायरस के कारण इनमें से कौन सी बीमारी होती है? Which of the following disease are cause due to the virus? Ebola, AIDS, SARS, all of the above. जवाब दें, प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें, क्या उत्तर है आपका? एक एक बच्चा जवाब देगा। इस वायरस के कारण इसमें से कौन सी बीमारी होती है? इबोला, एड्स, सार्स, उपरोक्त सभी। प्यारे दोस्तों, अगर आप में से कोई भी बच्चे ने अगर टेस्ट पैक परचेस नहीं किया तो भाई टेस्ट पैक परचेस करें। ये टेस्ट पैक मात्र गाइस चार सौ अड़तालीस रुपए में टेस्ट पैक मिल रहा है और इसके लिए आपको कोड अप्लाई करना होगा वाई टू फोर टू। बताएं गाइस, उत्तर बताएं, क्या उत्तर होगा आपका? बिल्कुल D is the right answer. SARS, AIDS, Ebola, ये तीनों के तीनों जो है बीमारी वायरस के कारण होते हैं। इस अकॉर्डिंग गाइस आपका answer D is the right answer, बिल्कुल सही, बहुत सही गाइस, बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं आप लोग, बहुत अच्छा प्रयास कर रहे हैं। और टिंकू टिंकू जी बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं आप, और दीप्ति देव का बिल्कुल सही है और नेहा वर्मा का भी बिल्कुल सही है। प्यारे दोस्त, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जो न्यू स्टूडेंट हो, अगर आप में कोई न्यू स्टूडेंट है, चैनल सब्सक्राइब करें और अगर आपने अब तक लाइक नहीं किया हो मेरे दोस्त तो लाइक जरूर कर दीजिए। पांचवा क्वेश्चन चल रहा है भाई, पांचवा क्वेश्चन आ गया, अब तो लाइक की संख्या बढ़ाइए। और अगर आपने शेयर नहीं किया मेरे दोस्त तो शेयर जरूर करें, लाइक एंड शेयर करते चलें, लाइक एंड शेयर करते चलें। बताएं किस गुप्त राजा को लिच्छवी दोहित्रा कहा जाता था? बताइए क्या उत्तर होगा आपका। Which Gupta king was called Licchavi Dohitra? जवाब दें। Srigupta, Chandragupta first, Chandragupta second and Samudragupta. बताएं। श्रीगुप्त की बात करें तो ये गुप्त वंश का संस्थापक था। गुप्त वंश का संस्थापक कौन? गुप्त वंश का संस्थापक कहा जाता है किसको? श्रीगुप्त को। चंद्रगुप्त प्रथम की बात करें तो इसे महाराजा धीराज याद कर लीजिए, महाराजा धीराज की उपाधि धारण किया था किसने? इसे चंद्रगुप्ता सेकंड ने। इसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण किए थे, नोट कर लीजिए, विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया था किसने? चंद्रगुप्ता सेकंड ने। और इसे कविराज कहा जाता है, कविराज। और साथ साथ में अश्वमेघ पराक्रम, अश्वमेघ पराक्रम की उपाधि धारण की थी किसने? एज ए समुद्रगुप्त ने। अब आपका क्या उत्तर होगा गाइस? बिल्कुल guys, D is the right answer, D is the right answer. Samudragupta का लिच्छवी दोहित्रा कहा जाता है क्योंकि लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी का पुत्र था। ये लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी का विवाह, कुमार देवी का पुत्र था, इस कारण से इसे लिच्छवी दोहित्रा के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल सही। आपको यहाँ पे मैचिंग करना है। एक तरफ देखिए यहाँ पे माउंटेन रेंज है, ध्यान से देखें तो माउंटेन रेंज है, और इधर देखिए कॉन्टिनेंट दिया हुआ है, Andes, Rocky, Atlas and Great Dividing. याद कीजिए कल शाम को पांच बजे पढ़ाया था आपको, ये सारे के सारे माउंटेन कल पांच बजे वाले बैच में पढ़ाया था, याद है? पांच बजे वाली क्लास में आपको पढ़ाया था, याद कीजिए, इसलिए क्वेश्चन सेट किया। बताएं, Andes, Rocky, Atlas and Great Dividing. बिल्कुल गाइस, ग्रेट डिवाइडिंग ऑस्ट्रेलिया में है। एटलस की बात करें तो एटलस, भाई एटलस जो है ये अफ्रीका में है। भाई यहाँ साउथ अफ्रीका ना करके अफ्रीका कर दीजिए क्योंकि कॉन्टिनेंट की बात चल रही है, इसलिए यहाँ पर ये सिर्फ अफ्रीका है गाइस, ठीक है। और रॉकी माउंटेन, रॉकी माउंटेन कहाँ पे? नॉर्थ अमेरिका में है। और एंडीज कहाँ पे? साउथ अमेरिका में। तो ए का तीसरा, ए का तीसरा और, और गाइस ए का तीसरा, बी का दूसरा, बी का दूसरा, सी का पहला, सी का पहला और डी का चौथा। बिल्कुल guys, B is the right answer, B is the right answer, बिल्कुल करेक्ट है। बिल्कुल guys, B is the right answer, बिल्कुल guys B is the right answer, बहुत सही और जबरदस्त क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, मौर्य काल के दौरान राज्य के राजस्व की वसूली करने वाला अधिकारी कौन कहलाता था? बताएं। Which officer used to recover the revenue of the state during the Mauryan period? सन्निधाता, प्रदेष्ठा, सहर्ता, समाहर्ता, सेनापति। बताएं क्या होता है गाइस? फटाफट गाइस, मौर्य काल के दौरान राज्य, राज्य के राजस्व की वसूली करने वाला अधिकारी पूछा है, वसूली कौन करता था? सन्निधाता, प्रदेष्ठा, समाहर्ता एंड सेनापति। चारों में से क्या उत्तर है गाइस? फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है आपका? प्यारे दोस्त, मैं आपसे फिर से रिपीट कर रहा हूं कि अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जिसने लाइक नहीं किया हो तो भाई लाइक करिए फटाफट। देखिए इतने स्टूडेंट से काम नहीं चलेगा, लाइक करें। और अगर आप में से किसी ने शेयर नहीं किया भाई तो शेयर करिए फटाफट। Like and share, like and share करते चलें, लाइक करें, शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें गाइस फटाफट, ताकि दूसरे को भी जोड़ा जा सके। क्या उत्तर है गाइस? मौर्य काल के दौरान राज्य के राजस्व की वसूली करने वाला अधिकारी कौन था? बताएं। बिल्कुल guys, C is right answer, समाहर्ता is the right answer, बिल्कुल सही, समाहर्ता इज द राइट आंसर। यानी मौर्य काल में समाहर्ता अधिकारी के द्वारा ही राजस्व की वसूली किया जाता था। अगला क्वेश्चन, उस वायरस का नाम बताइए जो संक्रमित जानवरों, पक्षियों और इंसानों के काटने से फैलता है। रेबीज, इबोला, फ्लेवी वायरस, उपरोक्त सभी। क्या उत्तर है गाइस? जवाब दीजिए। यानी ऐसा कौन सा वायरस है जिसके कारण जो इंसानों को काटने से फैलता है, यानी कि जीव जंतुओं के काटने से फैलता है। जवाब दे, क्या उत्तर होगा आपका? एक एक बच्चा जवाब दीजिए, एक एक बच्चा प्रयास करे, सब लोग कोशिश करेंगे तो बनेगा, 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 कंफर्म। बनाएं, क्या उत्तर है गाइस? फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपका? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, जवाब दें, एक एक बच्चा जवाब दीजिएगा। इसका उत्तर है आपके अकॉर्डिंग। भाई प्रयास सबको करना है मेरे दोस्तों, अटेम्प्ट सबको लेना भाई। बिल्कुल गाइस, डी इज राइट आंसर, बिल्कुल सही। यानी रेबीज वायरस, इबोला वायरस और फ्लेवी वायरस, तीनों वायरस जो हैं एज ए जानवरों पक्षियों के द्वारा इंसानों को काटने से फैलता है। बिल्कुल सही गाइस, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। D is the right answer, D is the right answer. Monster भाई ध्यान से देखो, तीनों आंसर है, तीनों आंसर है। चले, निम्न में से अष्ट महास्थान कौन सा नहीं है? अष्ट महास्थान में कौन सा नहीं है बताएं। Which of the following is not the eight place? बताइए क्या उत्तर होगा गाइस? लुम्बिनी, राजगृह, कुशीनगर, तक्षशिला। बताइए क्या उत्तर होगा गाइस आपके अकॉर्डिंग? फटाफट जवाब दीजिए। बनारसी पान कल कहाँ थे भाई? बनारसी पान कल आप कहाँ पर थे? आज सुबह भी आप नहीं आए थे क्लास लेने। बनारसी पान क्लास डेली और रेगुलर लेना है मेरे दोस्त, बताएं फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है आपका? प्रयास करिए। अष्ट महास्थान में कौन सा मिल नहीं है? बिल्कुल guys, Takshashila is the right answer, Takshashila is the right answer. ये बाकी जो है यहाँ पर शामिल है। देखिए जैसे लुम्बिनी की बात करें तो बुद्ध यहाँ पे पैदा हुए थे, बुद्ध पैदा हुए थे लुम्बिनी में, यस ना। राजगृह में बौद्ध संगीति हुई थी, याद होगा आपको, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था, ठीक है। और कुशीनगर की बात करें तो बुद्ध की मृत्यु हुई थी, कहाँ पर? कुशीनगर में। इस अकॉर्डिंग और तक्षशिला में ऐसी कोई गतिविधि नहीं है, इसलिए आंसर यहाँ पे D is the right answer, बिल्कुल सही। चलेगा इस अगला क्वेश्चन, आपको यहाँ पे मरुस्थल है, एक तरफ मरुस्थल है, दूसरी तरफ देश का नाम है, आपको बताना कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है, नहीं कौन सा है बताएं। गिब्सन डेजर्ट चिली कल कराया था, Great Victoria Desert Australia, Patagonia Desert Argentina, Kalahari Botswana. ये मालाहारी नहीं कालाहारी है, ध्यान रखना, ये कालाहारी है भाई, कालाहारी, हाँ के है बेटा, ये ध्यान रखना, कालाहारी यहाँ पर है, ठीक है। चलिए तो जवाब दीजिए दोस्तों, क्या होगा आपका? इसमें से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है भाई? अरे कोशिश तो करिए मेरे दोस्तों, एक एक बच्चा प्रयास तो करिए मेरे दोस्तों, अटेम्प्ट तो लीजिए मेरे दोस्तों। क्या उत्तर है आपका? फटाफट का जवाब दीजिए। महात्मा बुद्ध से जुड़े आठ स्थानों में से तक्षशिला शामिल नहीं है, याद रखना रॉय जैन, ठीक है। चलिए गाइस इसका उत्तर क्या है? बिल्कुल guys is right answer Gibson Desert. Gibson Desert Chile में नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया में है। कहाँ पे गाइस? ऑस्ट्रेलिया। कल कराया था ना आपको प्रैक्टिस में। और चिली में कौन सा है? तो आटाकामा डेजर्ट कराया था ना कल, याद कीजिए कल कराया था। आटाकामा कहाँ पर? चिली। और गिब्सन डेजर्ट कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया।
तृतीय बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी बताएं, यानी कि तीसरी बौद्ध सभा पूछ रहा है। During which period did the third Buddhist third Buddhist council, third Buddhist council पूछा जा रहा है मेरे दोस्त, बता दीजिए क्या उत्तर होगा आपका, यानी तीसरी बौद्ध सभा का आयोजन कहाँ पे हुआ था। प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें, क्या उत्तर होगा आपका। प्रयास सबको करना है, कोशिश सबको करना है, जवाब सबको देना है, बताएं। बिल्कुल guys, Ashoka is the right answer. Kalashoka की बात करें तो दूसरी बौद्ध सभा, दूसरी बौद्ध सभा इसी समय में हुई थी, कहां पर, तो वैशाली में कालाशोक के समय, याद रखना, ठीक है। कनिष्क की बात करें तो कनिष्क के समय में चौथी हुई थी, कनिष्क के समय चौथी कहां पर, तो भाई कश्मीर में हुई थी, नोट कर लीजिए, ठीक है। और प्रथम की बात करें तो अजातशत्रु समय में प्रथम हुई थी, कहां पर भाई, तो राजगृह में हुई थी, नोट कर लीजिए, राजगृह में प्रथम हुई थी। I hope you understand. चलेगा गाइस, तो आगे बढ़ते हैं। होस्ट सेल में आरएनए वायरस की प्रकृति nucleus, cytoplasm, mitochondria and centriole. In the host cell replication of RNA virus took place in nucleus, cytoplasm and mitochondria and centriole. जवाब दें, प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें, क्या उत्तर है आपका? फटाफट का जवाब दीजिए दोस्तों। यानी जो होस्ट सेल में आरएनए वायरस की प्रकृति क्या होती है, प्रतिकृति पूछ रहा है, आरएनए वायरस की प्रतिकृति क्या होती है, प्रतिकृति बताएं। In the host cell replication of RNA virus took place in. जवाब देगा इसका उत्तर आपका, प्रयास करेगा इसका उत्तर आपका, फटाफट का जवाब दीजिए दोस्तों। बिल्कुल गाइस, बिल्कुल guys, cytoplasm is the right answer, cytoplasm is the right answer, बिल्कुल सही। और नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है भाई, नहीं, स्वर्णजीत गलत कर दिया आपने, और पायल चौधरी का भी गलत हो गया, और दीप का आंसर बिल्कुल सही, दीप ने भी गलत कर दिया, सुशीला, आ, सुशीला प्रजापति ने डी गलत कर दिया, और हेमंत का आंसर भी गलत हो गया, बनारसी पान का भी गलत हो गया। चले गाइस आगे बढ़ते हैं। गौतम बुद्ध का एकमात्र पुत्र का क्या नाम था, बताएं फटाफट का जवाब दीजिए दोस्तों। What was the name of Gautam Buddha's son only, बताएंगे इसका उत्तर आप, यानी गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था, जवाब दीजिए। अगर हम बुद्ध की बात करें, बुद्ध की बात करें तो बुद्ध का जन्म पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गाइस कपिलवस्तु के समीप लुम्बिनी वन में हुआ था, लुम्बिनी वन में हुआ था। किसका जन्म, किसका, एज ए महात्मा बुद्ध का। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, याद रखना, इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, और इनका विवाह हुआ था यशोदा से, विवाह हुआ था यशोधरा से, नोट कर लीजिएगा इस यशोधरा, क्लियर है, यशोधरा से विवाह हुआ था, और इन्हें एक पुत्र की प्राप्ति हुई थी जिसका नाम था राहुल। क्या पुत्र का नाम था? राहुल, क्लियर है। उनतीस वर्ष की अवस्था में इन्होंने गृह त्यागा था, उनतीस वर्ष की अवस्था में, की अवस्था में इन्होंने क्या त्यागा था भाई? गृह त्याग दिया था, नोट कर लीजिए। गृह कब त्यागा था? उनतीस वर्ष की अवस्था में। I hope you understand. चलिए बिल्कुल सही, A is the right answer, A is the right answer, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, बिल्कुल सही गाइस। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपको निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। Consider the statement. Bharat में गिर पर्वत श्रृंखला गुजरात राज्य में स्थित है। गिर पर्वत श्रृंखला एशियाई सिंह के लिए प्रसिद्ध है। गिर पर्वत श्रृंखला पश्चिमी घाट के उत्तर में स्थित है। जवाब दें, प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें। क्या उत्तर है आपका? एक एक बच्चा जवाब दे, एक एक बच्चा जवाब दे। क्या उत्तर होगा आपके अकॉर्डिंग? फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों। भारत में गिर पर्वत श्रृंखला, गिर पर्वत श्रृंखला के बारे में पूछा जा रहा है। मुझे पूरा यकीन है एक एक बच्चे से बनेगा। प्यारे दोस्त, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जो चैनल पर पहली बार आया है, भाई प्यारे दोस्त अगर आप में से किसी ने लाइक नहीं किया तो मेरे दोस्तों लाइक कर दीजिए, फटाफट लाइक कर दीजिए। और प्यारे दोस्त अगर आप में से किसी ने शेयर नहीं किया मेरे दोस्तों शेयर कर दीजिए भाई। लाइक एंड शेयर तो बनता है, लाइक एंड शेयर बनता है, बिल्कुल सही। डी इज राइट आंसर, बिल्कुल सही। यानी गिर पर्वत श्रृंखला गुजरात में स्थित है और ये ईसाई सिंहों के लिए प्रसिद्ध है और ये पश्चिमी घाट के उत्तर में स्थित है। बिल्कुल तीनों स्टेटमेंट सही है मेरे दोस्त, तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं। और याद रखना पश्चिमी घाट को सह्याद्री, पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है, यानी पश्चिमी घाट को सह्याद्री भी कहा जाता है। I hope you understand. अगला क्वेश्चन, नटराज की कांस्य मूर्ति किस वंश से संबंधित है? बताएं। Bronze statue of Nataraj belongs to which dynasty? क्या उत्तर है गाइस? चोल, चेर, पांड्य, राष्ट्रकूट। चोल, चेर, पांड्य, राष्ट्रकूट। क्या उत्तर होगा आपका? फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है आपका? भाई एक एक बच्चा जवाब दीजिए, फटाफट गाइस जवाब दीजिए। ये क्वेश्चन तो सबसे सिंपल है मेरे दोस्त, एक एक बच्चा जवाब दीजिए भाई। चलिए देखिए बच्चों, यहाँ पे ओनली अभी मैं जस्ट चेक किया 36 स्टूडेंट लाइक किया है अभी तक, अभी सिर्फ 36 स्टूडेंट लाइक किया है। बाकी लोग कब करेंगे भाई? क्लास के बाद। जल्दी देखिए मैं चेक कर रहा हूँ, यहाँ पे ओनली 36 स्टूडेंट लाइक किया है अभी, ओनली 36 ने किया है। तो भाई संख्या बढ़ाइए भाई, फटाफट संख्या बढ़ाइए जल्दी जल्दी गाइस, लाइक करें और शेयर करते चलें। बिल्कुल guys is right answer, Chola dynasty is the right answer, बिल्कुल सही। जो नटराज की जो कांस्य मूर्ति है वो चोल से संबंधित है, बिल्कुल सही, A is the right answer. Nation first we are next का ए आ रहा है, टिंकू का आंसर चोल आ रहा है, हेमंत का आंसर चोल आ रहा है और रवि राज का आंसर चोल आ रहा है, पायल चौधरी का चोल आ रहा है और सूरज विश्वकर्मा का भी ए आ रहा है। चलिए गाइस, किस अवधि के बाद वायरस शरीर में प्रतिकृति बनाता है और प्रभावित करना शुरू कर देता है? यानी आपसे क्वेश्चन कह रहा है after which period virus replicates in the body and start to affect the host, यानी हमारे शरीर के अंदर कब वायरस प्रभावित होता है और अपना काम शुरू कर देता है। बताइएगा इसका उत्तर आपका। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है guys. Incubation period, uncoiting period and Penetrations and none of the above. जवाब दें। ऊष्मायन अवधि, उनकोटिंग और साथ साथ में पेनिट्रेशंस एंड उपरोक्त में से कोई नहीं। क्या उत्तर है गाइस? जवाब दीजिए दोस्तों। बिल्कुल गाइस इसका आंसर है आपका is right answer, incubation period is the right answer, बिल्कुल सही। ऊष्मायन अवधि यानी इंक्यूबेशन पीरियड के दौरान वायरस शरीर के अंदर पहुंचते ही एज ए एक्टिव होता है और ये शरीर में अपने इफेक्ट छोड़ने लगता है। बिल्कुल गाइस, तो ए इज राइट आंसर, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सब लोगों का जवाब सही आ रहा है। अमोघ वर्ष ने किस वंश की स्थापना किया था बताएं। Amoghavarsha was related to which dynasty? जवाब दीजिएगा, क्या उत्तर होगा आपका? अमोघ वर्ष किस वंश से संबंधित है? Amoghavarsha was related to which dynasty? Rashtrakuta, Chola, Chera, Pandya. क्या उत्तर है guys? Amoghavarsha not only South India but North India. अरे ठीक है, रॉ एजेंट जवाब दें, क्या उत्तर है आपका? निखिल प्रजापति जवाब दें। निखिल प्रजापति कैसे बेटा आप? Nikhil Prajapati like and share done है। और Deepti Deepti Dev like and share done है। Nikhil Prajapati like and share done है, बताएं। Suraj Vishwakarma like and share done है। MK channel like and share done है, बताएं। Soni Goswami like and share done है। जल्दी जल्दी बताएं गाइस। अमोघ वर्ष, बिल्कुल guys is right answer, Rashtrakuta is the right answer. Amoghavarsha का संबंध राष्ट्रकूट वंश से माना जाता है। बिल्कुल सही गाइस, बिल्कुल सही मेरे दोस्त, बिल्कुल सही, A is the right answer, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, एक तरफ वन्य जीव अभ्यारण्य है, दूसरी तरफ राज्य है, ठीक है, यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है एंड स्टेट है, ठीक है। और Salim Ali Jammu Kashmir and Silent Valley को साइलेंट कर लीजिए, इसकी अच्छी बात, इससे तो अच्छा है साइलेंट वैली कर लीजिए। Silent Valley Kerala, Kerala, Jammu Kashmir, Abohar Haryana and Keibul Lamjao Manipur. Hindi में देखिए सलीम अली जम्मू कश्मीर, शांत घाटी केरल एंड अबोहर हरियाणा, कीबुल लामजाओ मणिपुर। यानी आपको बताना है इसमें कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है। फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है आपका? एक तरफ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, दूसरी तरफ जो है राज्य है। सलीम अली जम्मू कश्मीर, शांत घाटी केरल, अबोहर हरियाणा, कीबुल लामजाओ मणिपुर। जवाब दें, प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें, क्या उत्तर है आपका? बिल्कुल guys C is right answer, C is the right answer, बिल्कुल सही। अबोहर जो है पंजाब में है, याद करना। अबोहर कहाँ पे? पंजाब में है। और हरियाणा में सुल्तानपुर है, याद रखना, ये पेपर में कई बार आ चुका है, याद रखना मेरे दोस्त। हरियाणा में सुल्तानपुर और अबोहर कहाँ पे? तो पंजाब में लोकेटेड है। I hope you understand. चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम किसके समकालीन थे? Queen Elizabeth first of Britain was a contemporary of Akbar, Jahangir, Shahjahan and औरंगजेब। बताएं, ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम किसके समकालीन थे? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। क्या उत्तर है गाइस? जवाब दें, प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें। क्या उत्तर है आपका? फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपका? ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ प्रथम। फटाफट गाइस जवाब दीजिए। बिल्कुल guys is right answer, Akbar is the right answer, बिल्कुल सही। यानी ब्रिटेन की रानी जो एलिजाबेथ प्रथम थी ये अकबर के समकालीन थी और इसी एलिजाबेथ प्रथम ने इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को, सोलह सौ ईस्वी को गाइस यहाँ पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को चार्टर दिया था, चार्टर दिया था, यानी अधिकार पत्र, अधिकार पत्र दिया था ताकि वो पूरब के देशों के साथ व्यापार कर सके, पूरब के साथ व्यापार कर सके, ऐसा चार्टर दिया था किसने? महारानी एलिजाबेथ फर्स्ट ने। बिल्कुल गाइस, तो इज राइट आंसर, बिल्कुल सही। अगला question, double stranded DNA is found in which virus? बताएं, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए किस वायरस में पाए जाते हैं? बताएं। बहुत ही अच्छा guys, pox virus and guys poliomyelitis virus, influenza virus, उपरोक्त में से कोई नहीं। क्या उत्तर है गाइस? फटाफट जवाब दिए। डबल स्ट्रैंडेड डीएनए किसमें पाए जाते हैं? डबल स्ट्रैंडेड, बताएं गाइस क्या उत्तर है आपका? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जवाब दीजिए मेरे दोस्तों, प्रयास करिए। साइंस का जबरदस्त क्वेश्चन, बताओ क्या उत्तर होगा आपके अकॉर्डिंग? एक एक बच्चा प्रयास करेगा आप में से, फटाफट गाइस जवाब दीजिए, एक एक बच्चा गाइस। और raw agent, monster, raw agent, Raj Siddhi, जिस बच्चे को टेलीग्राम पता है भाई सारे बच्चों को टेलीग्राम पे जोड़ो यारो, ये भूल कैसे जाते हो आप लोग? दूसरे बच्चों को भी टेलीग्राम पे जोड़ो हमारे साथ। चले, और स्वर्णजीत एम्पायर का ए आ गया और रवि राज का आंसर ए आ गया। बिल्कुल guys, pox virus is the right answer, बिल्कुल सही, pox virus is the right answer. अगला क्वेश्चन, अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खान, थानेश्वर किसके दरबार में थे? अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खान एंड थानेश्वर किसके दरबार में थे? अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। बताएं, Abdul Qadir Badayuni, Naqib Khan and Thaneshwar were in whose court? Akbar, Jahangir, Shahjahan और औरंगजेब। अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये अकबर ही शासक था जिसने दास व्यवस्था पर रोक लगाई थी, दास व्यवस्था के साथ साथ जजिया कर पर रोक लगाई थी, जजिया कर पर रोक लगाई थी, साथ साथ में से सती प्रथा पर रोक लगाई थी। ये सारे के सारे काम साथ साथ दास प्रथा, जजिया कर पे रोक और तीर्थ सती प्रथा पर रोक और तीर्थ यात्रा कर पे रोक लगाई थी, तीर्थ यात्रा कर पर रोक लगाई थी किसने? किसने? अकबर ने। जहांगीर के समय में सबसे ज्यादा न्याय पे बल दिया गया था, न्याय पर सबसे ज्यादा फोकस। और चित्रकला का स्वर्णकाल, चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है किसके टाइम पीरियड का? जहांगीर को। और ये संगमरमर का, संगमरमर, संगमरमर का स्वर्ण काल कहा जाता है किसके टाइम पीरियड को? शाहजहां के टाइम पीरियड को। और ये औरंगजेब था जो कट्टर मुसलमान था, कट्टर क्लियर, जिसने हिंदू मंदिर को तोड़े थे और साथ साथ में यही वो औरंगजेब था जिसका मोटो था दरुल हर्ब को दरुल इस्लाम के रूप में कन्वर्ट करना। बिल्कुल guys, is right answer, Akbar is the right answer, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस तत्व की प्रधानता भूप्रॉपर्टी में सर्वाधिक है? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जबरदस्त question guys. Which of the following elements, which of the following element has the highest primacy in the earth crust? जवाब दें, नाइट्रोजन, कार्बन, आयरन, ऑक्सीजन। देखते हैं किसमें कितना दम है और कौन सही जवाब देता है। प्रयास करें, एक एक बच्चा प्रयास करे, एक एक बच्चा जवाब दे, कोशिश करेगा। इस क्या उत्तर होगा आपका? निम्नलिखित में से किस तत्व की प्रधानता भूप्रॉपर्टी में सबसे ज्यादा है? नाइट्रोजन, कार्बन, आयरन, ऑक्सीजन। क्या उत्तर है? जवाब दो फटाफट गाइस, जवाब दीजिए दोस्तों। बिल्कुल गाइस आंसर की बात करें बिल्कुल सही। अगर यहाँ पे बात करें oxygen is the right answer, oxygen is the right answer. 47% oxygen कहाँ पे? क्रस्ट में है। नोट कर लीजिए, ऑक्सीजन की मात्रा क्रस्ट में कितनी है? 47%। और आयरन की मात्रा आपको बताई थी 5%, याद कीजिए, क्लियर। और ये दोनों वायुमंडल में पाई जाती है, वायुमंडल में इनकी मात्रा ज्यादा है। वायुमंडल में नाइट्रोजन की बात करें, नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन 78% वायुमंडल में है, अंडरस्टैंड। और CO2 की बात करें तो 0.03% कहाँ पे है? एटमॉस्फेयर में, क्लियर। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर बिल्कुल सही। आई होप पूरी तरह से क्लियर हो गया। प्यारे दोस्त, प्यारे दोस्त, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा, कोई भी ऐसा बच्चा जिसने लाइक नहीं किया हो मेरे दोस्त, लाइक नहीं किया हो तो लाइक जरूर करना, लाइक जरूर करना। और अगर आप में से किसी बच्चे ने शेयर नहीं किया मेरे दोस्त तो शेयर जरूर करना, लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिए फटाफट। मेरे ही टेलीग्राम ग्रुप में शेयर करें, मेरे ही टेलीग्राम ग्रुप में शेयर करें गाइस। लेकिन फटाफट शेयर करते चलें, शेयर करें, शेयर करें गाइस। किताबुल हिंद की रचना किसने की थी? बलबन, अलबरूनी, अमीर खुसरो एंड इब्न बतूता। जवाब दें, क्या उत्तर होगा आपका? अगर बात करें बलबन की बात करें क्लियर, तो बलबन ने रक्त और लोह की नीति, रक्त और लोह की नीति के लिए जाना जाता है। अगर इतिहास जाना जाता तो रक्त और लोह की नीति के लिए जाना जाता किसको? बलबन को, क्लियर। अगर यहाँ पे इब्न बतूता की बात करें तो इसने, इब्न बतूता ने रहला नामक पुस्तक की रचना की थी और इसने एमबीटी मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत की यात्रा किया था, क्लियर। अब यहाँ पे किताबुल हिंद की बात करें तो अलबरूनी ने किताबुल हिंद की रचना किया था, जिससे भारत के बारे में जानकारी मिलती है। और ये महमूद गजनवी के साथ, महमूद याद रखिए, महमूद गजनवी के साथ भारत आया था।
महमूद गजनवी के साथ भारत आया था, क्लियर है, जिसने किताबुल हिंद की रचना की थी, जिससे हमें भारत के बारे में विस्तार से जानकारी मिलती है। और इसी अल, जो किताबुल हिंद पुस्तक है इसे तहकीक हिंद, याद रखना तहकीक हिंद के नाम से भी जाना जाता है। किसका? किताबुल हिंद को। I hope you understand. एक वायरस एक प्रोटीन शेल के अंदर एक डीएनए या आरएनए जीनोम से बना होता है। कैप्सिड, होस्ट, लिफाफा, लाश। Then you can say that a virus is made up of DNA or RNA genome inside a protein cell known as capsid, host, envelope and zombies. जवाब दे क्या उत्तर होगा आपका? प्रयास करें गाइस। एक वायरस, एक वायरस एक प्रोटीन सेल के अंदर एक डीएनए या आरएनए जीनोम से बना होता है। डीएनए या आरएनए जीनोम से बना होता है। जवाब दें क्या उत्तर होगा आपका? फटाफट गाइस प्रयास करें गाइस, एक एक बच्चा जवाब दे। बिल्कुल guys, is the right answer, capsid is the right answer, capsid is the right answer. प्यारे दोस्त, आप लोग इतने बच्चे क्लास ले रहे हो, संख्या क्यों नहीं बढ़ा रहे भाई? संख्या बढ़ाइए भाई, फटाफट संख्या बढ़ाइए। इतने से काम नहीं चलेगा यार, इतने से काम नहीं चलेगा भाई, इतने से काम नहीं चलेगा। संख्या बढ़ाइए, फेसबुक पे शेयर करो यारो, व्हाट्सएप पे शेयर करो, टेलीग्राम पे शेयर करो। संख्या को बढ़ाओगे तभी क्लास ही कंटिन्यू हो पाएगी लगातार, नहीं तो बहुत दुखदाई है भाई। शेयर करिए फटाफट, जल्दी जल्दी शेयर करें गाइस। अगर एक एक बच्चा भी शेयर करेगा ना तो भी संख्या बढ़ जाएगी। यानी लाइक एंड शेयर करते चलें गाइस, फटाफट लाइक करें और शेयर करें फटाफट गाइस, लाइक एंड शेयर करते चलें। चले गाइस फटाफट करें लाइक एंड शेयर। अगला क्वेश्चन, किस किस सल्तनत कालीन राजा ने अपने अमीरों के बीच उसकी इजाजत के बिना दावतों त्यौहार मनाने पर रोक लगा दी थी? जवाब दीजिएगा, इसका उत्तर होगा आपका। प्रयास करेगा, इसका उत्तर होगा आपका। यानी किस दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान था जिसने दावतों, मेलजोल के साथ साथ त्योहारों को बनाने पर प्रतिबंध लगा दिया था? बताइए क्या उत्तर होगा गाइस, फटाफट जवाब दीजिएगा। इसका उत्तर है आपका। एक एक बच्चा जवाब देगा फटाफट, जल्दी गाइस जवाब दीजिए, क्या उत्तर होगा आपके अकॉर्डिंग? जगह बिल्कुल सही, C is the right answer, Alauddin Khilji is the right answer. और यही अलाउद्दीन खिलजी था जिसने राजनीति को धर्म से अलग किया था, राजनीति को धर्म से अलग किया था। याद रखना, आपसे बार बार पेपर पूछता है कि दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान कौन था जिसने राजनीति को धर्म से अलग किया था। यही अलाउद्दीन खिलजी था जिसने सिकंदर ए सानी, सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण किया था। क्लियर, सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण किया था। और यही शासक है जिसने प्यारे दोस्तों दाग और हुलिया, दाग और हुलिया की प्रथा की शुरुआत की थी। यानी घोड़ों को दागना और सैनिकों का हुलिया लिखवाना शुरू किया था। इसे सैनिकों में नगद वेतन देने की शुरुआत किया था, नगद वेतन। और याद रखना यही शासक था जिसने बाजार नियंत्रण व्यवस्था, बाजार नियंत्रण व्यवस्था की शुरुआत की थी। आपके पेपर में बार बार क्वेश्चन पूछता है, याद रखना। अगला क्वेश्चन, बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा किसे बताया है?
Babur has described the most powerful king of India. Krishna Deva Raya, Rana Sanga, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। क्या उत्तर है गाइस? फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों। फटाफट गाइस। सागर, अरे भाई रॉ एजेंट, ये सागर गेट को टेलीग्राम लिंक दे दो, सागर को दे दो भाई टेलीग्राम लिंक, सागर को। रॉ एजेंट पूजा गुप्ता एंड दीप भाई, इसको टेलीग्राम लिंक से जोड़ो सागर को। चलिए गाइस, बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा, बिल्कुल guys is the right answer Krishna Deva Raya, Krishna Deva Raya is the right answer. और ये कृष्ण देव राय कहाँ का शासक था? तो ये विजयनगर का, विजयनगर का शासक था। विजयनगर के शासक थे कौन? कृष्णदेव राय। और ये राणा सांगा कहाँ का शासक था? मेवाड़ का शासक था, याद रहे कहाँ का? Mewar. I hope you understand guys. चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? संविधान दिवस बताएं। Constitution day was celebrated in India. क्या उत्तर होगा गाइस? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तेईस, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन। क्या उत्तर है guys? Constitution day, constitution day पूछ रहा है। फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपका? प्यारे दोस्तों जवाब दीजिए, कोशिश करें गाइस। संविधान दिवस मनाया जाता है, संविधान दिवस पूछ रहा है आपसे, प्रयास करें, कोशिश करें गाइस। बिल्कुल गाइस 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास is the right answer. इसी तारीख को संविधान के कुछ प्रावधान लागू किए गए थे, इसी कारण से 26 नवंबर को एज ए संविधान दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। जबकि पूरा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था, 1950 को लागू किया गया था। और याद रखना इसी तारीख से हम गणतंत्र दिवस, गणतंत्र दिवस सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि इस दिन हमारे देश में पूरा संविधान लागू किया गया था। I hope you understand. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित शहरों में से एक प्रसिद्ध स्मारक रूमी दरवाजा कहां पर स्थित है? रूमी दरवाजा पूछ रहा है, बताएं। Where is the Rumi Darwaza, a famous monument among the following cities? चार ऑप्शन है, लखनऊ, दिल्ली, आगरा, मथुरा। जवाब ने क्या उत्तर होगा गाइस? रूमी दरवाजा पूछ रहा है, बताइएगा इसका उत्तर है आपका। फटाफट, रूमी दरवाजे का निर्माण जो है ये अवध के नवाबों ने, अवध के नवाबों के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था, द्वारा निर्माण कराया गया था। क्लियर, यानी अवध के द्वारा, अवध शासन के दौरान इसका निर्माण कराया गया था। और बिल्कुल is right answer, Lucknow is the right answer, बिल्कुल सही, हिंट देते ही आंसर आ गया। चलिए गाइस, पवन ने आंसर लखनऊ दिया है, मॉन्स्टर ने गलत कर दिया, नेशन फर्स्ट ने गलत कर दिया, और पवन माथुर ने भी गलत, आ, पवन माथुर का सही है, पवन माथुर का आंसर बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, मनुष्य मादा जनन अंग से किस हार्मोन का स्राव होता है? जनन अंग से कह रहा है, जनन अंग से, ठीक है। Which hormone is secreted from the female reproductive organ in humans? जवाब में क्या उत्तर है आपका? एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, रिलैक्सिन, सभी कथन सत्य हैं। बताएं, यानी मादा जनन अंग से किस हार्मोन का स्राव होता है? मादा जनन अंग से पूछा है, बताएं फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है आपका? एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, रिलैक्सिन, सभी कथन सत्य हैं। बिल्कुल guys, C is the right answer, relaxin is the right answer. जब बच्चा पैदा होने वाला होता है, बच्चा पैदा होने वाला होता है, होने वाला होता है, तब ये हार्मोन निकलते हैं, ये हार्मोन निकलते हैं, अंडरस्टैंड, निकलते हैं, ठीक है, याद रखना रिलैक्सिन हार्मोन, अंडरस्टैंड, याद रहे। चलिए सबने गलत कर दिया, सबने गलत कर दिया, क्या खा के आए हो आज। मेहरुनिसा किस नाम से प्रचलित थे? मेहरुनिसा किस नाम से प्रचलित थी? जवाब दें फटाफट गाइस। इतिहास में by what name was Mehrunnisa popularised? जवाब दीजिए गाइस, क्या उत्तर होगा आपका? प्रयास करेंगे गाइस, क्या उत्तर है आपका? फटाफट गाइस जवाब दीजिए, क्या आंसर है आपका? फटाफट गाइस बनारसी पान जवाब दें, फटाफट गाइस जवाब दीजिए। और नूरजहां, मरियम जमानी, सलीमा, इनमें से कोई नहीं। क्या उत्तर है गाइस? कोशिश करें, अटेम्प्ट लें, क्या उत्तर होगा आपका? एक एक बच्चा जवाब दे, एक एक बच्चा कोशिश करे, एक एक बच्चा जवाब दे, क्या उत्तर है आपका? प्यारे दोस्तों मेरी डेली क्लास होती है, डेली क्लास याद रखना, डेली क्लास की टाइम मैं आपको बता दूं सुबह 11 बजे होती है, 11 ए एम पर याद रखना, फिर 4 पी एम पे होती है मेरे दोस्तों याद रखना, फिर रात को 10 बजे होती है मेरे दोस्तों याद रखना। 3 टाइम पे क्लास होती है मेरी हमेशा याद रखना। बिल्कुल guys is right answer, Noorjahan is the right answer. Noorjahan को भारतीय इतिहास में मेहरुनिसा के नाम से भी जाना जाता है। ये मेहरुनिसा जो थे जहांगीर की, जहांगीर की पत्नी थी, जिसे नूरजहां की उपाधि दिया गया था। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का निर्माण किस प्लान के तहत किया गया था? ये तो सबसे सिंपल है यार, ये तो सबसे सिंपल है, जवाब दे दो। Under which plan was the constitution assembly of India formed? Cripps mission, August proposal, cabinet mission and Mountbatten plan. जवाब दें। क्रिप्स मिशन की बात करें तो 1942 में आया था। अगस्त प्रपोजल की बात करें तो 1940 में अगस्त प्रपोजल था। कैबिनेट मिशन की बात करें तो 1946 में कैबिनेट मिशन था। माउंटबेटन 1947 में आया था और इसी माउंटबेटन को डिक्की बर्ड प्लान भी कहा जाता है। डिक्की बर्ड प्लान के नाम से जाना जाता है किसको? एज ए माउंटबेटन प्लान को, ठीक है। और यहाँ पे आंसर बिल्कुल सही, C is right answer, cabinet mission plan 1946 के द्वारा हमारे संविधान सभा गठन किया गया था। संविधान <clears throat> कैबिनेट मिशन की बात करें तो कैबिनेट मिशन में 3 सदस्य थे, Lord Pethick Lawrence, mister A V Alexander and mister, uh, sir Stafford Cripps. याद रखना 3 मेंबर थे, mister A V Alexander, sir Stafford Cripps and, uh, एक और था, uh, लॉरेंस। लॉरेंस क्लियर है, लॉरेंस, अंडरस्टैंड। जो लॉरेंस था इसी को माना जाता है कि चेयरमैन था, क्लियर। लॉर्ड पैथिक लॉरेंस याद रखना, Lord Pethick Lawrence as a cabinet mission के चेयरमैन थे। I hope you understand. ठीक है गाइस, अगला क्वेश्चन, अकबरनामा किस भाषा में है बताएं। In which language is Akbarnama?
फारसी, चगताई, उर्दू, हिंदी, ये तो जवाब दे दो। अकबरनामा, और ये अकबरनामा की रचना की बात करें तो ये अकबरनामा की रचना अबुल फजल ने की थी। अबुल फजल याद रखना, अबुल फजल के द्वारा अकबरनामा की रचना किया गया था। क्लियर है? और किस भाषा में है? तो बिल्कुल guys is right answer Persian यानी फारसी लैंग्वेज में अकबरनामा की रचना की गई थी। इसी का पार्ट एक आईने अकबरी है, याद रखना, आईने अकबरी इसी का एक पार्ट है जिसकी रचना इसी अबुल फजल के द्वारा किया गया है। बिल्कुल गाइस, प्यारे दोस्तों, प्यारे दोस्तों फिर से रिपीट करना चाहूंगा, अगर आप मेरे चैनल पर अगर लगातार क्लास लेना चाहते हैं तो प्यारे दोस्तों थ्री टाइम पे क्लास होती है, सुबह ग्यारह बजे, शाम को चार बजे, रात को दस बजे। मेरे साथ लगातार जुड़िए, लगातार जुड़िए, लगातार जुड़िए गाइस, सफलता मिलेगी, कंफर्म मिलेगी, यकीन मानिए। Who controls voluntarily movements in humans? मनुष्य में ऐच्छिक गति, गतियों को कौन नियंत्रित करता है या किसके द्वारा नियंत्रित होता है? बताएं, मनुष्य में ऐच्छिक गतियां किसके द्वारा नियंत्रित होती हैं? सेरिब्रम, थायराइड, सेरिबेलम एंड इनमें से कोई नहीं। बताएगा इसका उत्तर आपका। मनुष्य में ऐच्छिक गतियां किससे नियंत्रित होती हैं? प्रयास करें प्यारे दोस्तों, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जिसने लाइक नहीं किया तो लाइक करिए गाइस। प्यारे दोस्त, अगर आप में से किसी ने शेयर नहीं किया भाई तो शेयर करिए फटाफट, लाइक एंड शेयर करें, लाइक एंड शेयर करते चलें गाइस फटाफट गाइस, लाइक करें, शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें फटाफट गाइस, जल्दी जल्दी फटाफट करें गाइस। लाइक एंड शेयर की संख्या बढ़ाइए, एक एक बच्चा करेगा तो संख्या बढ़ेगी, बिल्कुल बढ़ेगी, निश्चित बढ़ेगी गाइस। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना हमारे साथ कोऑपरेट करते हैं गाइस, आपके ऊपर डिपेंड करता है। चलिए तो फटाफट लाइक एंड शेयर करें। इतना क्वेश्चन का जवाब दिया जा रहा है, आप इतना तो करोगे करोगे कम से कम, जल्दी करें गाइस। बिल्कुल गाइस, बिल्कुल guys, cerebrum is the right answer, बिल्कुल सही, सारे बच्चे जवाब सही दे रहे हैं, क्या बात है, बहुत सही गाइस, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही कोशिश कर रहे हो, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही मेरे दोस्त, बिल्कुल सही आ रहा है आंसर, बिल्कुल सही आ रहा है। यस, बनारसी पान ने, आ, बनारसी पान ने समझ में नहीं आया क्या दिया। चलिए चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। तुंगभद्रा के तट पर कौन सा राज्य विकसित हुआ था? तुंगभद्रा के तट पर कौन सा राज्य विकसित हुआ था? Which empire developed on the bank of Tungabhadra? जवाब देगा इसका उत्तर आपका फटाफट गाइस। यानी कि तुंगभद्रा नदी के किनारे किस राज्य की स्थापना हुई थी? विजयनगर, बहमनी, चालुक्य, चोल। क्या उत्तर मेरे दोस्त? फटाफट गाइस जवाब दीजिए। बिल्कुल guys, is right answer, A is the right answer. तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का के द्वारा, हरिहर और बुक्का के द्वारा, याद रखना, हरिहर और बुक्का के द्वारा विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया गया था। किस नदी किनारे? तुंगभद्रा नदी के किनारे। बिल्कुल गाइस, मॉन्स्टर का आंसर ए आ गया, रॉय एजेंट का ए आ गया, दीप का आंसर ए आ गया, भावना का आंसर ए आ गया। असर मैं जिस चीज को लेकर करती हूँ उसे कभी शेयर नहीं करती, लाइक क्यों, क्यों करूं या शेयर। अच्छा भाई प्रगति मिश्रा, आपका मैं बहुत बड़ा आभारी हूं। ठीक है चलिए, मैं बहुत बड़ा आभारी हूं आपका कि आप नहीं करती, thank you. चलिए अगला क्वेश्चन गाइस, भारत में राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति किस देश के संविधान से लिया गया है? बताएं क्या उत्तर है guys. In India presidential election system is derived from the constitution of which country? जवाब दीजिएगा इसका उत्तर आपका Ireland, America, Australia and Canada. प्रयास करें, कोशिश करें, अटेम्प्ट लें। क्या उत्तर है आपका? अगर हम आयरलैंड की बात करें तो आयरलैंड से डीपीएसपी, याद रखना डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत लिए गए हैं। अमेरिका से बात करें तो अमेरिका से मूल अधिकार लिए गए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट मूल अधिकार लिया गया है। मूल अधिकार कहां से? अमेरिका से। ऑस्ट्रेलिया से बात करें तो कॉन्करेंट लिस्ट याद रखना, कॉन्करेंट लिस्ट मेरे दोस्तों, कॉन्करेंट लिस्ट बोले तो समवर्ती सूची। और इसी ऑस्ट्रेलिया से संयुक्त अधिवेशन भी लिया गया है। बार बार पेपर पूछता है, संयुक्त अधिवेशन पूछेगा नहीं तो कॉन्करेंट लिस्ट पूछेगा, ज्वाइंट सेशन या तो ज्वाइंट सेशन पूछेगा आपके पेपर में यहां से, या गाइस अगर बात करें तो आपसे कॉन्करेंट लिस्ट पूछेगा। और कनाडा से बात करें तो राज्यपाल याद रखना, राज्यपाल का प्रावधान कनाडा से लिया गया है। और इसका आंसर बिल्कुल सही, Ireland is the right answer, Ireland is the right answer. अगला क्वेश्चन गाइस, शरीर का तापक्रम कहां पे नियंत्रित होता है? बताएं, where is the temperature of the body controlled? क्या उत्तर है गाइस? प्रयास करें दोस्तों, क्या उत्तर है आपका? प्रयास करें, कोशिश करें गाइस, क्या उत्तर होगा आपके अकॉर्डिंग? एक एक बच्चा जवाब दीजिए भाई, क्या उत्तर होना चाहिए आपके अकॉर्डिंग? जवाब दीजिए दोस्तों, फटाफट गाइस जवाब दीजिए। शरीर का तापक्रम कहां पे नियंत्रित होता है? Spinal cord, cerebellum, hypothalamus and pituitary gland. बताएं क्या उत्तर है गाइस, फटाफट जवाब दीजिए। बिल्कुल guys, C is right answer, hypothalamus is the right answer, बिल्कुल सही। शरीर का जो तापक्रम होता है वो बेसिकली हमारे हाइपोथैलेमस में नियंत्रित होता है। बिल्कुल नोट कर लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है गाइस। चलिए, पवन माथुर ने भी जवाब सही दिया एंड आसमा खान ने भी जवाब सही दिया, दीप्ति ने आंसर जवाब सही दिया, सोनी गोस्वामी ने जवाब सही दिया, चीना लाल ने जवाब सही दिया, बिल्कुल सही बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है which of the following article provides for compulsory and free education to children. जवाब दीजिएगा इसका उत्तर आपका, निम्न में से किस अनुच्छेद में बच्चों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया है? बताएं। अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 21 ए। क्या उत्तर है गाइस आपके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए? प्रयास करेगा इसका उत्तर होगा आपका। फटाफट गाइस भावना जी जवाब दीजिए, क्या उत्तर है आपका? बिल्कुल गाइस 86 अमेंडमेंट एक्ट 2002 के द्वारा 86वें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा अनुच्छेद 21 ए जोड़ा गया था, जिसमें 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को, 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को, बच्चों को मुफ्त शिक्षा, मुफ्त शिक्षा देने का प्रावधान किया गया है। बिल्कुल सही गाइस, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही गाइस। अगला क्वेश्चन, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्राय किसका उपयोग करती है? बताएं। अमीनो अम्ल, ग्लूकोज, वसा अम्ल, सुक्रोज। क्या उत्तर है? What does the cell often use to produce energy? चारों ऑप्शन में से क्या उत्तर होना चाहिए आपके अकॉर्डिंग? एक एक बच्चा प्रयास करेगा तो बनेगा, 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 बनेगा। आ, फटाफट गाइस जवाब दीजिए, फटाफट गाइस जवाब दीजिए गाइस, फटाफट गाइस जवाब दीजिए। आशीष त्रिपाठी का, आशीष त्रिपाठी का आ रहा है इक्कीस से, ठीक है भाई आशीष, ठीक है। अब क्वेश्चन चल रहा है अड़तीस, भाई अड़तीस पे फोकस करो भाई, अड़तीस पे फोकस करो, अड़तीस पे। हैप्पी होली जागृति जी, हैप्पी होली, कैसी हैं आप? पवन माथुर का ग्लूकोज, बिल्कुल guys B is the right answer, glucose is the right answer, बिल्कुल सही, glucose is the right answer, बिल्कुल सही। देखिए यहाँ पे सब लोग कर रहे हैं, भावना का जवाब सही है, सौरभ कुमार ने का भी सही दिया और राज ने भी जवाब सही दिया और नेशन फर्स्ट ने भी जवाब सही दिया, बिल्कुल सही मेरे दोस्त। और शुभम का भी आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, बहुत सही गाइस। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following RNA assist in protein synthesis? आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा आरएनए प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करता है? बताएं। कल रात का क्वेश्चन है, कल रात वाला क्वेश्चन है, बताओ। Y RNA, T RNA, M RNA and none of the above. अब गलत नहीं करना, अब गलत नहीं करना। क्या आंसर है आपका बताएं। प्यारे दोस्त, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जिसने लाइक नहीं किया हो या अंगूठा नहीं टेका हो तो भाई यहां पर हमारे लिए लाइक करिए, लाइक करिए गाइस। अगर आपने हमारे लिए शेयर नहीं किया है प्यारे दोस्तों, अगर आप में से कोई भी बच्चा, तो भाई शेयर करिए, लाइक एंड शेयर करते चलें, लाइक करें, शेयर करें, लाइक करें एंड शेयर करते चलें। बिल्कुल guys, M R N A is the right answer, M R N A is the right answer, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किससे जीवन का भौतिक आधार माना जाता है? बताएं। यहां कह रहा which of the following is considered the physical basis of life, physical basis of life, बताएं। आ, खुशी जांगिद, खुशी जांगिद स्वागत है आपका। खुशी बेटा जवाब दो, क्या उत्तर है आपका? जीवन का भौतिक आधार किसे कहा जाता है? बेटा प्रयास करिए, कोशिश करिए बेटा, आंसर देने का प्रयास करें, कोशिश करें, क्या उत्तर होगा आपके अकॉर्डिंग? प्रयास सब लोग करें, कोशिश सब लोग करें, जवाब सब लोग दें। बिल्कुल guys, A is the right answer, A is the right answer, बिल्कुल सही। Cytoplasm is the right answer. यहाँ पे कोशिका भित्ति की बात करें तो ये पौधों, पौधों और जंतु कोशिका को अलग करता है, जंतु कोशिका को अलग करता है, कोशिका को अलग करता है, ठीक है, याद रखना, ठीक है। और राइबोसोम्स की बात करें तो ये प्रोटीन का संश्लेषण करता है, प्रोटीन का संश्लेषण करता है। I hope you understand guys. चलिए आगे बढ़ते हैं।
निम्न में से किस रसायन का प्रयोग कपड़ों पर से जंग के धब्बे हटाने के लिए किया जाता है? ये तो क्वेश्चन रटा दिया है, बिल्कुल अच्छी तरह से रटा चुका हूं। बताएं, which of the following chemicals is used to remove rust spot on the cloth? Please जवाब दें। आ, वीर केश्वर सिंह, वीर केश्वर सिंह जवाब दें, क्या उत्तर होगा आपका? वीर केश्वर आंसर पे ध्यान दें प्लीज, क्या उत्तर होगा आपका बेटा? प्रयास करिए, कोशिश करिए, अटेम्प्ट लीजिए, क्या उत्तर होगा आपका? जंग के धब्बे हटाने के लिए किया जाता है। अरे ये तो जवाब दे दो, बिल्कुल C is the right answer, oxalic acid is the right answer. और प्यारे दोस्त, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जिसने टेस्ट पैक, ये टेस्ट पैक परचेस नहीं किया, तो मेरे दोस्तों टेस्ट पैक परचेस करें। मात्र चार सौ अड़तालीस रुपए में टेस्ट पैक मिल रहा है और इसके लिए आपको कोड अप्लाई करना है Y two four two, Y two four two code लगाएं, कोड लगाकर गाइस ये टेस्ट पैक परचेस करें। अगला क्वेश्चन, कल रात वाला क्वेश्चन फिर से रिपीट है ये देखिए, कार्डियोग्राम हृदय गति, रेन गेज वायु का दाब, पायरोमीटर ताप का मापन एंड अल्टीमीटर वायुयान की ऊंचाई। भाई जवाब में क्या उत्तर है आपका? प्रयास करें गाइस, प्रयास का तीन क्वेश्चन मैंने रात वाला उठाया था, रात वाले में से तीन क्वेश्चन रखा है, बाकी कोई रिपीटेड नहीं है। चले बिल्कुल guys, rain gauge is the right answer, बिल्कुल सही, rain gauge is the right answer. और रेन गेज से वर्षा का मापन किया जाता है, याद रखना वर्षा का मापन रेन गेज इंस्ट्रूमेंट से किया जाता है। अगला question guys, match the list first and list second, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। फटाफट गाइस मिलान कर दीजिए, फटाफट मिलान करें। अभी मैं नहीं, पहले आप मिलान करिए फिर मैं आगे बढ़ूंगा। पहले आप मिलान करें और फिर जवाब दीजिए क्या उत्तर होगा आपके अकॉर्डिंग। प्रयास करेगा इस, एक एक बच्चा प्रयास करेगा, एक एक बच्चा कोशिश करेगा, क्या उत्तर होगा आपके अकॉर्डिंग बताएं। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से आपको मैचिंग करना है मेरे दोस्त। फटाफट गाइस बताएं। चले गाइस डायनेमो की बात करें, डायनेमो माइकल फैराडे, यांत्रिक घड़ी की बात इसमें आएंगे, लाउड स्पीकर सामने सामने और फाउंटेन पेन सामने सामने, ठीक है। तो ए का दूसरा, तो ए का दूसरा, अरे ए से इसी से बन गया भाई। चलिए ए इज द राइट आंसर, बिल्कुल सही। कल रात वाला क्वेश्चन है, बिल्कुल जबरदस्त है। चलिए रॉय जिन का भी बिल्कुल सही आ गया। चलो अब क्या बताओ, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? एक जो कृत्रिम आर्टिफिशियल जो सैटेलाइट्स होती है उसकी एनर्जी का मेन स्रोत क्या होता है? What is the sources of electrical energy in an artificial satellites? क्या होता है गाइस? भाई प्रयास तो करिए, एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स में उसकी एनर्जी का मेन सोर्स क्या होता है? प्रयास करें गाइस, फटाफट जवाब दीजिए। थर्मोपाइल, सौर सेल, डायनेमो, लघु न्यापकी रिएक्टर, बताएं। बिल्कुल guys, B is the right answer, सौर cell is the right answer, बिल्कुल सही, सौर cell is the right answer. अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक विस्फोटक पदार्थ नहीं है? बताएं। Which of the following is not an explosive substance? चार ऑप्शन है आपके सामने, Trinitrotoluene and dinitroglycerine, cyclotrimethylene trinitramine and nitrochloroform. बताएं क्या होता है गाइस? और टिंकू भाई ने जवाब बिल्कुल सही दिया था। टिंकू भाई आप 45 पे आप फोकस करिए। कमलेश जी का बी, बनारसी पान का सौर सेल और जागृति का आंसर सोलर सेल ठीक है, और पायल चौधरी का सोलर सेल ठीक है, कमलेश का भी आंसर सही है, और स्टेटस लवर का सोलर सेल बिल्कुल सही मेरे दोस्त। और महाकाल का लाडला कडी आ रहा है, बनारसी पान का सौर सेल। भाई 45 पे आइए, बिल्कुल D is the right answer, nitrochloroform is the right answer, बिल्कुल सही। निम्न में से किसने महात्मा गांधी को भारत में अपना पहला वर्ष अपने कान खुले रखना, मुंह बंद रखने के साथ बिताने की आज्ञा दी थी? ध्यान से देखिए क्या कह रहा है। इसमें से किसने महात्मा गांधी को सजेशन दिया था कि साल का पहला वर्ष अपना मुंह बंद रखना और कान खुले रखना, कान खुले रखना? बताएं। दादा भाई नौरोजी, बाल गंगाधर तिलक, फिरोज शाह मेहता एंड गोपाल कृष्ण गोखले। दादा भाई नौरोजी को grand old man of India, याद रखना, grand old man of India के नाम से जाना जाता है, grand old man of India याद रहेगा। ये क्वेश्चन बार बार पूछता है, ठीक है। और बाल गंगाधर तिलक की बात करें, भारतीय अशांति का जनक कहा जाता है, भारतीय अशांति का जनक याद रखना, भारतीय शांति का जनक कहा जाता है किसको? बाल गंगाधर तिलक का। और फिरोज शाह मेहता की बात करें तो बॉम्बे क्रॉनिकल, बॉम्बे क्रॉनिकल इनका न्यूज़पेपर था, क्लियर मैगजीन था, ये बार बार पेपर में पूछता है। और सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी याद रखना, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी याद रखना, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी किसके थे? याद रखना गोपाल कृष्ण गोखले के थे। और इसका भी आंसर डी होगा, Gopal Krishna Gokhale is the right answer, बिल्कुल सही। चलेगा इस अगला क्वेश्चन, गुजरात में खानदेश पर विजय प्राप्त करने के लिए अकबर ने निम्न में से कौन सा निर्माण कराया था? Which of the following was built by Akbar to commemorate his conquest of Khandesh in Gujarat? यानी खानदेश की जब विजय प्राप्त की थी तो अकबर ने इसमें से क्या बनवाया था? बाबा इमाम बारा, बुलंद दरवाजा, जामा मस्जिद एंड सिद्दी बशीर। क्या उत्तर है गाइस? फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर है आपका? फटाफट गाइस जवाब दीजिए दोस्तों, क्या उत्तर होगा आपका? फटाफट गाइस जवाब दीजिए, क्या उत्तर होगा आपका? गुजरात में खानदेश पर विजय प्राप्त करने के लिए अकबर ने निम्न में से कौन सा निर्माण कराया था? बाबा इमाम बारा, बुलंद दरवाजा, जामा मस्जिद एंड सिद्दी बशीर। क्या उत्तर है गाइस? बिल्कुल गाइस बी राइट आंसर, बुलंद दरवाजा। क्या बात है, एक एक बच्चा, एक एक बच्चा जवाब दे रहा है, एक एक बच्चा जवाब दे रहा है। प्यारे दोस्त, मैं आपसे फिर से रिपीट करना चाहूंगा कि अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा, कोई भी ऐसा बच्चा जिसने अब तक लाइक नहीं किया हो, तो प्यारे दोस्त लाइक का ये बटन दबा दीजिए। नीचे देखिए एक लाइक का अंगूठा दिया होगा ऐसे, तो उस पर क्लिक कर दीजिए। और प्यारे दोस्त अगर आप में से किसी बच्चे ने शेयर नहीं किया है तो बड़ी मेहरबानी होगी भाई, शेयर जरूर कर दीजिए। Like and share, like and share, like and share करते चलें, लाइक एंड शेयर करते चलें।
दिल्ली के किस शासक ने गद्दी पर बैठते समय आलमगीर की उपाधि धारण की थी? आलमगीर की उपाधि पूछ रहा है मेरे दोस्त। Which ruler of Delhi assumed the title of Alamgir while sitting on the throne? Aurangzeb, Shahjahan, Jahangir and Akbar. क्या उत्तर है गाइस? बिल्कुल guys is the right answer, Aurangzeb is the right answer. जब औरंगजेब शासक बना था तो इसने एज ए आलमगीर की उपाधि या टाइटल धारण किया था। बिल्कुल सही गाइस। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसको डंका बेगम, डंका, डंका बेगम की उपाधि मिली थी? Who among the following got the title of Danka Begum? बताएं। नूरजहां, जीनत महल, रजिया सुल्तान, मुमताज। बताएं। अगर हम यहाँ पे बात करें मुमताज, ये शाहजहां की बीबी थी, शाहजहां, शाहजहां की पत्नी थी कौन? आपकी मुमताज। और इसी की मु-, इसी की याद में, अ, ताजमहल का निर्माण करवाया था। ताजमहल का निर्माण करवाया था किसने? शाहजहां ने। रजिया सुल्तान की बात करें, इल्तुतमिश की बेटी थी, इल्तुतमिश की बेटी थी, बेटी ये कौन थी? इल्तुतमिश की बेटी थी। और जीनत महल की बात करें और नूरजहां की बात करें तो ये नूरजहां जहांगीर की पत्नी थी, जहांगीर की पत्नी थी। और ये बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर की पत्नी थी कौन? ऐसे जीनत महल। और इसी को डंका बेगम, जीनत महल को डंका बेगम की उपाधि मिला था। अगला question, which ruler of Delhi has a poem called two yards of land not found in coach a yard में? बताएं, दिल्ली के किस शासक द्वारा दो गज जमी बिना मिली कूचे यार में नामक कविता लिखी है? बताएं। मोहम्मद शाह, बहादुर शाह, शाह आलम एंड औरंगजेब। बताएंगे इसका उत्तर होगा आपका, प्रयास करेगा इसका उत्तर होगा आपका। प्यारे दोस्तों, अगर आप में से किसी बच्चे ने अब तक टेस्ट पैक, अगर SSC की तैयारी कर रहे हैं और टेस्ट पैक परचेस नहीं किया तो CHSL के लिए और cgl के लिए टेस्ट पैक परचेस करें मात्र चार सौ अड़तालीस रुपए में। और इसके लिए कोड लगा दीजिए Y two four two, Y two four two code लगा दीजिए और कोड लगा गाइस आप ये परचेस कर सकते हैं। बिल्कुल guys, Bahadur Shah Zafar is the right answer, Bahadur Shah Zafar is the right answer. अगला क्वेश्चन, अब्दुल रहीम खाने खाना ने बाबरनामा को किस भाषा में अनुवाद किया? बहुत ही simple question, in which language did Abdul Rahim Khan Khana translate Baburnama? बताएं, Urdu, Hindi, Persian and Arabic. Baburnama की बात करें तो इसने तुर्की भाषा में लिखी थी। तुर्की भाषा में बाबरनामा की रचना बाबर के द्वारा किया गया था। किसने किया था भाई? तो बाबर ने किया था। और इसका फारसी में अनुवाद, फारसी में अनुवाद, अनुवाद अब्दुल रहीम खाने खाना ने किया था। और ये अब्दुल रहीम खाने खाना अकबर की बात करें तो अकबर का नौ रत्नों में से एक था, नौ रत्न में से एक था कौन? अब्दुल रहीम खाने खाना। I hope you understand. प्यारे दोस्तों, अगर आप में से कोई भी ऐसा बच्चा जो SSC की तैयारी कर रहा हो, SSC की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप में से कोई भी ऐसा शख्स जो SSC की तैयारी कर रहा हो और उसे क्रैश कोर्स, याद रखना बच्चों, क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है, तो प्यारे दोस्त 1 अप्रैल से बैच शुरू हो रहा है, 1 अप्रैल से, और फीस है इसकी बहुत ही कम है गाइस, बहुत ही कम है, अठारह सौ उनतालीस रुपये देकर आप ये बैच ले सकते हैं। और इसके लिए आपको कोड अप्लाई करना है Y two four two, Y two four two code लगाएं। कोड लगा गाइस याद रखना Y two four two code लगाइए और कोड लगाकर गाइस आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं मात्र अठारह सौ उनतालीस रुपए में। तो प्यारे दोस्त, इंडिया की सबसे टॉप टीम हमारे पास है, मैं जितेंद्र शर्मा और हमारी टीम यहां पर आपका स्वागत करेगी 1 अप्रैल से SSC के क्रैश कोर्स में। अगर प्यारे दोस्तों, अगर आप SSC तैयारी कर रहे हैं और CHSL का एग्जाम देने जा रहे हैं या cgl का एग्जाम देने जा रहे हैं, और अगर आपने टेस्ट पैक परचेज करना है, टेस्ट पैक, अगर टेस्ट पैक परचेज करना है तो ये चार सौ अड़तालीस रुपये में टेस्ट पैक मिल रहा है। प्यारे दोस्त कोड लगा दीजिएगा Y two four two, Y two four two code लगाने पर गाइस याद रखना अठहत्तर परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा मेरे दोस्त। ऐप पर साथ में बस ये दस बरसते याद रखना, आपको ये टेस्ट पेपर ऐप के थ्रू खरीदेंगे, विदाउट ऐप खरीदेंगे 77% है, ऐप के थ्रू खरीदेंगे अठहत्तर परसेंट है। कोड वही रहेगा वाई टू फोर टू। और अब मैं जितेंद्र शर्मा विदा लेता हूं। शाम को अब रात को 10 बजे मुलाकात होगी, रात को 10 बजे। प्यारे दोस्तों मेरी क्लास टाइमिंग नोट कर लीजिए, मेरी जो क्लास टाइम है याद रखना प्यारे दोस्तों, सुबह 11 बजे मॉर्निंग में होती है 11 ए एम पर, दूसरी क्लास होती है 4 पी एम पर, अब तीसरी क्लास होगी रात को 10 बजे 10 पी एम पर, ठीक है। और 10 पी एम पर एक नए क्वेश्चन के साथ, नई सीरीज के साथ मैं आपका वेलकम करूंगा। तब तक के लिए thank you, take care and जय हिंद दोस्तों। जाते जाते लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना, लाइक एंड शेयर करते जाना, लाइक एंड शेयर करते जाना। Thank you guys.